ये एक ऐसा फेज़ था जिसमें एक Darbhanga सीट छोड़ दें तो चाहे वो Samastipur हो, Ujiarpur हो, Begusarai हो और Munger हो, चारों पर कांटे की लड़ाई थी कल तक।
Munger.
आज दिन में भी लगभग बारह बजे तक कोई नहीं कह सकता था कि कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है। अभी शाम होते होते थोड़ा कुछ क्लियर हो रहा है, थोड़ी सी राहत मिली है एनडीए को, थोड़ी सी राहत मिली है, लेकिन अभी अभी भी आप ये नहीं कह सकते हैं कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, एकदम क्रूशियल लड़ाई है।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। थोड़ी देर पहले ही चौथे चरण का चुनाव जो है आज समाप्त हुआ। किसका ईवीएम में भविष्य जो है वह कैद हुआ है, और भी कई सवाल हैं इस विषय पर हमारे साथ बात करने के लिए इंद्रभूषण जी जो बिहार के वरिष्ठ पत्रकार हैं उनसे जानेंगे। ये जो आज चौथे चरण का चुनाव हुआ सर, उसको कैसे देख रहे हैं, कौन रेस में आगे है? lalan singh भी चुनावी मैदान में थे, शांभवी चौधरी थी जो एनडीए के जो प्रत्याशी हैं ये थे, दूसरी तरफ महागठबंधन के प्रत्याशियों का क्या मुकाबला देख रहे हैं?
ये एक ऐसा फेज़ था जिसमें एक Darbhanga सीट छोड़ दें तो चाहे वो Samastipur हो, Ujiarpur हो, Begusarai हो और Munger हो, चारों पर कांटे की लड़ाई थी कल तक।
Munger.
आज दिन में भी लगभग बारह बजे तक कोई नहीं कह सकता था कि कौन जीत रहा है कौन हार रहा है। अभी शाम होते होते थोड़ा कुछ क्लियर हो रहा है, थोड़ी सी राहत मिली है एनडीए को, थोड़ी सी राहत मिली है, लेकिन अभी अभी भी आप ये नहीं कह सकते हैं कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, एकदम क्रूशियल लड़ाई है। सबसे अभी फंसे हुए हैं Munger में ललन जी, उसके बाद न फंसे हुए हैं nityanand rai, तीसरे नंबर पे हैं गिरिराज सिंह। बाकी बाकी दो सीट तो आप समझ ही रहे हैं, एक जगह तो दो मंत्रियों के बेटे और बेटी में ही लड़ाई है।
बिल्कुल,
ले दे के एक Darbhanga सीट एनडीए को थोड़ा राहत देने वाला है। अभी माने कांटे की लड़ाई है, कांटे की लड़ाई।
बाकी बाकी सीटों पर फंसा हुआ है अभी भी।
जो जो लोग समझ रहा था कि नहीं एनडीए का फेज है और खूब आराम से बहुत हम भारी अंतर से जीतेंगे, वो बात नहीं है, बहुत अंतर बहुत कम रहेगा। अगर
लेकिन सर आप, आपने देखा होगा कुछ दिन पहले ही प्रधानमंत्री ने Munger से हुंकार भरी थी, उसके बाद केंद्रीय नेतृत्व के जो नेता थे केंद्रीय स्तर के एनडीए के, वो गिरिराज सिंह के चुनावी सभा में पहुंचे थे। You, you, UP से योगी आदित्यनाथ है, फिर भी कोई असर नहीं पड़ा क्या?
क्या है ना कि पहली बार इस चुनाव इस फेज में राजद बैकवर्ड फॉरवर्ड करने में सफल रहा। वो अनीता अनीता महतो को टिकट देकर, अनीता महतो को टिकट देकर उसने पहली बार वहाँ पूरी तरह, मुझे नहीं लग रहा है कि इधर हाल फिलहाल के दिनों में किसी lok sabha चुनाव में इतना बैकवर्ड फॉरवर्ड हुआ होगा। कंप्लीट दो दो फेज में था। उसको anant singh बाहर है तो कुछ पार्टे हैं, और मैंने पहली बार lalan singh इतनी मुश्किल लड़ाई में फंसे हुए हैं कि वो उनको खुद भी एहसास नहीं हो रहा है कि हम हम कितने मतों से जीतेंगे हारेंगे।
सभी दम लगा देने के बावजूद भी, क्योंकि हाल के दिनों में देखा जाए तो anant singh और lalan singh के बीच जो जुगलबंदी चल रही थी वो लंबे समय से चल रही थी।
जी जी
हालांकि जब जदयू के ही ने, कुछ नेताओं पर जब आरसीपी सिंह थे तो उस वक्त क्या हालात था, क्या कारण बना था anant singh को लेकर के, वो तमाम लोग जान रहे हैं। क्या इसके बावजूद भी कुछ असर नहीं पड़ा?
अब सोचिए ना, सोचिए ना कि सोचिए ना कि जिन पे आरोप था उनको अंदर करने का, उनको उनको बाहर निकालना पड़ा, घुमाना पड़ा, पेरोल पर छोड़ना पड़ा। anant singh भी अपना काम किया, लगातार बोल रहे हैं जीत रहे हैं जीत रहे हैं, लेकिन वो सब कोई अंदर की अंदर की बात समझ रहा है कि वहाँ की क्या स्थिति है। अभी माने ये स्थिति है कि हम जो anant singh उनको यहाँ तक बोले मन से कि ये न्याय न्याय करने वाले हैं, तो आखिर परेशान थे तभी ना। पिछले चुनाव में तो उनकी पत्नी ही उनके खिलाफ थी, हारी थी, इस बार उन, उनको भी साथ घुमाना पड़ा।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं lalan singh पहली बार किसी चुनावी लड़ाई में, जैसे वो नौ चौदह में हारे थे वीणा देवी से, उसी अवस्था में इस चुनाव में है वो।
मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि lalan singh को जितना इतना आसान नहीं है इस बार का चुनाव में,
हार भी सकते हैं, लेकिन ये ये लोग बोल रहा है कि वो बहुत कम अंतर से, बहुत कम अंतर से जीतेंगे, लेकिन हार भी सकते हैं।
मतलब कहना मुश्किल है अभी।
हाँ, मुश्किल है, मुश्किल। वही हाल nityanand rai की भी है।
मतलब
वहाँ पर पहली बार धमावन एक गांव है जहाँ यादवों का गांव है, जहाँ बहुत बड़ी आबादी है, तीन पंचायत में चालीस पचास हज़ार यादव लोग हैं।
हम्म
कभी वहाँ बंटता नहीं था यादव, इस बार बट गया, दो भाग में हो गया है। तो nityanand rai को ही अपने जब अपनी बिरादरी का वोट नहीं मिल रहा है तो आप समझ सकती हैं, कुशवाहा वोट तो पहले ही से गायब था, यादव वोट में बंटवारा ही हो गया।
हम्म
तो अब कैसे लड़ाई बहुत ही कांटे के हो गई है। यहाँ तक कि अमित शाह को बोलना पड़ा कि ये मेरे दोस्त हैं, हम इनको ऊंचा पद देंगे। कई कई प्रलोभन, उनकी उनकी पत्नी घर घर घूम रही हैं साड़ी लेके कि नहीं भाई अपना आंचल फैला के कि भाई ये जीतना चाहिए, दिल्ली जाके काम करेंगे। तो लड़ाई बहुत टफ है, बहुत टफ।
खाली बगल के हिस्से में प्रधानमंत्री narendra modi भी वहाँ जो है चुनावी सभा किए हैं। इस बार क्या आपको कुल मिलाकर के लग रहा है कि लालू की चाल जो है वो कामयाब हुई?
सफल रही है। लालू की जो कास्ट पॉलिटिक्स है, कुशवाहा को टिकट देना, बनिया को टिकट देना, भूमिहार को टिकट देना, वो काफ़ी हद तक सफल रहे हैं ये मैसेज देने में। जो जो वो या इसको ऐसे कहें कि ये ये भ्रम फैलाने में कि हम ए टू जेड की पार्टी हैं, तो तो उनको इसका फ़ायदा मिला है।
हम्म
और औरंगाबाद में कुशवाहा उनको वोटिंग किए, नवादा में किए, Samastipur में, तो वो तो दिख ही रहा है।
निश्चित तौर पे ये Samastipur को लेकर के आपका क्या राय है, क्योंकि दोनों एक ही पार्टी से हैं और एक ही पार्टी होने के नाते दोनों के जो जो एक के बेटे एक के बेटी जो हैं वो अलग-अलग पार्टियों से जो है चुनाव लड़ लड़ रहे हैं। क्या वहाँ की स्थिति है?
आप सोचिए कि आ, कहा जा रहा है कि एक मंत्री मंत्री अपने बेटे को जिताने के लिए सर्किट हाउस में बैठ के लगातार काम करते रहे। अब अब चूंकि उनके वो हैं जदयू में और वो उनका बेटा लड़ा था खिलाफ से, कांग्रेस से, तो सामने तो नहीं आया, लेकिन अपनी उन्होंने पूरी कोशिश की। उसी तरह अशोक चौधरी के फेयर में तो आप देख ही रही हैं, पूरी पूरी सरकार वहाँ लगी हुई थी। लड़ाई बहुत कांटे की हो गई है वहाँ भी।
कुल मिलाकर देखा जाए तो Ujiarpur का क्या लग रहा है, nityanand rai को लेकर के क्या लोगों की मानसिकता जस की तस रही या फिर जो उनके अगेंस्ट में आलोक मेहता चुनावी मैदान में थे? उन
नहीं देखिए, आलोक मेहता तो उनके खिलाफ पहले भी थे, दिक्कत वो नहीं, दिक्कत है कि इस बार जो राजद का जातीय समीकरण है और जो उनके प्रति एंटी इनकम्बेंसी थी, दिल्ली दिल्ली रहना, बहुत बहुत कम समय देना, उनके कुछ अगल बगल के लोगों का क्षेत्र में कब्जा होना, उसका उनको खामियाजा इस बार भुगतना पड़ रहा है।
हम्म।
हालांकि लोग मान रहा है कि बहुत माने अभी तो बहुत बड़े पद पे हैं और अमित शाह जब कह रहे हैं तो मैसेज दिए कि फिर हम पद देंगे, जीत जीतेंगे भी तो बहुत कम, बहुत कम मत से।
आपने देखा होगा कि अमित शाह जब जनसभा कर रहे थे उस दौरान उन्होंने लंबी लिस्ट निकाली थी जिसमें उन्होंने यह भी जिक्र किया था कि हमने कुशवाहा को जगह दिया, कुशवाहा को हमने डिप्टी सीएम बनाया, आ, बाकी समाज से उन, उन, उन जो चीज़ें उन बीजेपी के अंदर में जो कुछ भी चीज़ें हो रही थी उन तमाम चीज़ों का उन्होंने जिक्र किया, यादों का उन्होंने जिक्र किया। क्या उसका असर नहीं पड़ा? चाणक्य माने जाते हैं राजनीति के।
यादों में भी बंटवारा हो गया, आधा आधा हो गया है। कुशवाहा तो उनको नहीं दिया है, जो वहाँ से मैसेज है, कुशवाहा का अधिकांश मत चला गया है राजद को। तो अब, अब बाकी चूंकि एनडीए के पास जातीय कॉम्बिनेशन।